सो फ्रेंड्स, आज मेरे पास ये विप्रो का एक smart bulb 9 वाट का, जिसको आप अपने घर के नॉर्मल जो बल्ब होल्डर रहता है ना उसमें यूज़ कर सकते हैं। इधर में कुछ features मेंशन्ड है, जैसे कि आरजीबी लाइटिंग, 16 मिलियन कलर्स आपको मिल जाता है। वाइट कलर को आप ट्यून कर सकते हैं, वार्म लाइट, कूल लाइट सब आपको मिल जाएगा। इसके अलावा I think brightness control का भी ऑप्शन मिलेगा, तो वो चीज़ हम लोग देख लेंगे। एलेक्सा के साथ आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। टाइमर जो है वो आप सेट कर सकते हैं, कब ऑन होना है कब ऑफ होना है। प्राइसिंग 2099 मेंशन्ड है, बट इसके 1/4 दाम में आपको जो है ना अमेजोन पे जनरली मिल जाता है। बाकी अभी का जो प्राइसिंग है वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से आप चेक कर सकते हैं। फटाफट से हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो एक बल्ब मिलता है और एक यूज़र मैनुअल मिलता है। अब यहाँ पे बल्ब को जो है ना हम कनेक्ट करने का कुछ जुगाड़ जंतर लगाए हैं। तो यहाँ पे जैसे ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है और यहाँ पे एक बल्ब होल्डर जो है वो हम बना के रखें हैं ताकि हम आपको ऑन स्क्रीन दिखा पाएँ कैसा ये वर्क करता है। तो इस तरीके से ये कनेक्ट हो जाता है ईजीली, और इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है, और इसको हम ऑन करते हैं। तो ये देखिए कि आप बल्ब तो ऑन हो गया है। अब यहाँ पे क्या है ना कि हम अपने फ़ोन में आपको दिखाते हैं क्या आपको करना है। फ़ोन में आपको प्ले स्टोर पे जाना है और ये विप्रो नेक्स्ट होम करके ऐप है, उसको आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी इसमें जो है ना पूरा अलग-अलग डिवाइस के साथ का ट्यूटोरियल आपको देखने के लिए मिल जाता है और एक एक करके हम आपको दिखाएंगे। फिलहाल तो आज के इस वीडियो में हम सिर्फ आपको फ़ोन के साथ कैसे सेटअप करना है वो चीज़ बताएंगे। तो ये जो ऐप है Wipro next smart home app, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। ओपन करते हैं। फर्स्ट टाइम हम भी इसको यूज़ करने जा रहे हैं, तो आपको जो है ना इसको साइन अप करना होगा, अग्री कीजिएगा और उसके बाद इंडिया है, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस जो है वो एंटर कीजिएगा। ईमेल एड्रेस एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको गेट वेरिफिकेशन कोड पे टैप करना है और एक वेरिफिकेशन कोड आपको आपके मेल पे आ जाएगा, उसको आपको यहाँ पे एंटर करना है। वेरिफिकेशन कोड एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको एक पासवर्ड जो है वो सेट करना है 6 टू 20 कैरेक्टर का with mix of letters and numbers. तो यहाँ पे हम सेट कर लेते हैं। पासवर्ड सेट करने के बाद यहाँ पे आपको डन कर देना है। डन करने के बाद जो है ना आपको कुछ इस टाइप का पेज देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे हम गॉट it पे टैप करते हैं और यहाँ पे आप प्लस के आइकन पे भी टैप कर सकते हैं। प्लस के आइकन पे हम टैप करेंगे ना तो विप्रो का जितना भी डिवाइसेस है वो सब यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे हम लाइट सोर्स जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। I think Bluetooth plus WiFi वाला होगा तो इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे जो है ना बता रहा है कि डिवाइस को पहले रीसेट करना होगा, तो उसके लिए आपको जो है ना अपने डिवाइस को पावर ऑन करना होगा। तो यहाँ पे हमारा डिवाइस जो है ऑलरेडी पावर ऑन है। उसके बाद आपको अपने डिवाइस को turn on off on off on करना होगा। तो यहाँ पे हम करते हैं इसको, अभी ऑन है, फिर तो पहले हम on off on off on, ये करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। I think light यहाँ पे ब्लिंक करना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं कि लाइट जो है वो ब्लिंक करने लगा है। तो अब यहाँ पे जो है ना हम इस पर confirm the light is blinking rapidly पे टिक करते हैं और यहाँ पे नेक्स्ट पे हम टैप करते हैं। अब यहाँ पे आपको बता रहा है लोकेशन का परमिशन चाहिए तो आप परमिशन दे दीजिएगा।
फिर यहाँ पे the mobile phone is not connected to WiFi. उसके बाद आपको जो है ना अपने फ़ोन को वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम अपने फ़ोन को जो है वाईफाई से कनेक्ट कर लेते हैं और वाईफाई जो है वो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड वाला होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा जो वाईफाई है ये पी पराशर, ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड वाला है। तो यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर लिए और यहाँ पे हम इसका पासवर्ड जो है वो एंटर करेंगे, वाईफाई का पासवर्ड। तो अब यहाँ पे हम वाईफाई का नेम और उसका पासवर्ड जो है वो एंटर कर दिए हैं और उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे टैप करते हैं। अब यहाँ पे एडिंग अ डिवाइस हो रहा है और दो मिनट का टाइमर जो है वो यहाँ पे शो कर रहा है। वेट करते हैं। अगर आप 5 गीगाहर्ट्ज़ का वाईफाई यूज़ करेंगे तो ये प्रोसेस आप नहीं कंप्लीट कर पाएंगे। आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड वाला वाईफाई ही यूज़ करना होगा। अगर आपका जो राउटर है वो डुअल बैंड राउटर है तो आप 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाले बैंड से ही कनेक्ट कीजिएगा, तभी आप ये जो प्रोसेस है ये कंप्लीट कर पाइएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइट जो है मेरा सक्सेसफुली ऐड हो गया है। ऐड हो जाने के बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आप इसको डन कर सकते हैं या फिर आप इस नेम जो है ना इसको चेंज कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे विप्रो बल्ब लिखा है, पेंसिल के आइकन पर टैप करके इसका नेम जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यही रहने देते हैं, बाद में हम चेंज कर लेंगे। यहाँ पे हम डन पे टैप कर देते हैं और अब आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है वाइट, और यहाँ पे आप जो है ना लाइट का कलर इंटेंसिटी उसको देख सकते हैं, ये वार्म हो गया। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कूल टिंट में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसका जो वार्म टिंट और कूल टिंट जो है इसको सेट कर सकते हैं। बीच में टैप करने से कुछ नहीं होगा। यहाँ पे आप नीचे जो है, यहाँ पे आपको नीचे ब्राइटनेस कंट्रोल करने के लिए एक लाइन मिल रहा है, इसके ऊपर आप जो है इसका ब्राइटनेस जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसके ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है ना ऑप्शंस मिलता है बल्ब को ऑफ करने के लिए, फिर आप यहीं से टैप करके इसको ऑन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे लेफ्ट टाइम और यहाँ पे शेड्यूल का ऑप्शन मिलता है, तो आप इसको शेड्यूल कर सकते हैं। ऊपर अगर हम आते हैं तो यहाँ पे वाइट के बगल में आपको कलर का ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड हो गया और आपको 16 मिलियन कलर जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। अलग-अलग कलर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चेंज कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से आप इसका भी ब्राइटनेस जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं अलग-अलग कलर वाले लाइट का। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, I think ये वाइट टोन का कुछ ऑप्शन है, तो इससे आप वाइट टोन में जा सकते हैं किसी भी कलर से। और यहाँ पे आपको नेक्स्ट जो है सीन का ऑप्शन मिलता है। सीन पे अगर हम टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको अलग-अलग सीन के हिसाब से लाइटिंग मिल जाएगा। जैसे नाइट सीन सेलेक्टेड है, फिर ये रीडिंग के लिए सीन है, फिर यहाँ पे वर्किंग है। ये कुछ प्रीसेट्स है जिसके अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली जो है ना लाइट एडजस्ट हो जाता है। सॉफ्ट है, काफ़ी सारा आपको यहाँ पे प्रीसेट्स देखने के लिए मिल जाता है। कलरफुल्स है, डेजलिंग है, फिर यहाँ पे गॉर्जस है। तो यहाँ पे I think कलरफुल्स में ये लाइट ऑटोमेटिकली चेंज भी होगा, ठीक है। तो ये अगर आप कलरफुल वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके रखते हैं ना तो लाइट जो है वो ऑटोमेटिकली अपना कलर जो है वो चेंज भी करेगा।
तो इस तरीके से आप इसको सेटअप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आपको इस वीडियो में दिखाएं कि किस तरीके से आप इस विप्रो के 9 वॉट एलईडी smart bulb का बेसिक सेटअप कर सकते हैं जस्ट इसके ऐप को इंस्टॉल करके, और जो भी उस ऐप का फीचर था वो सब कुछ हम आपको बताएं। और आगे आने वाले वीडियोस में इस smart bulb को आप कैसे अलेक्सा से कंट्रोल कर सकते हैं, गूगल होम या गूगल असिस्टेंट से आप इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से, इवन वॉचेस से आप इस बल्ब को कंट्रोल कर सकते हैं। मेरे पास अमेजफिट का बीपीयू प्रो है जो बिल्ट इन अलेक्सा के साथ आता है, बोट का वॉच एक्सटेंड है जो बिल्ट इन अलेक्सा के साथ आता है। तो वो सब वीडियो भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि आप अपने वॉच से किस तरीके से smart bulb को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा अमेजॉन का एक एको डॉट जो है ना वो भी हम ऑर्डर किए हैं, तो वो भी जब आता है तो उसके साथ भी आपको इसका सेटअप वीडियो मिल जाएगा। तो अगर आप इस बल्ब में इंटरेस्टेड हैं और इसके अपकमिंग वीडियोज़ में इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद।